पहले तो varun का बताइए, varun gandhi अब congress party ऑफर दे रही है Shivam Tyagi, क्या करेंगे अगर उन्होंने बगावत कर दी तो और चले गए तो क्या मैसेज जाएगा?
मानक जी, सबसे पहले तो देश को होली की बहुत बहुत शुभकामनाएं और इस देश को याद रखना चाहिए कि चार तारीख को फिर से आपको चार मई को छह पंडित दीनदयाल उपाध्याय मार्ग में होली मनाने आना है। जब आदरणीय प्रधानमंत्री जी तीसरी बार जीत कर आएंगे तो उसकी तैयारी शुरू कीजिए।
<laughs> अभी से, अभी से
तीसरा, हाँ, और तीसरा उससे भी महत्वपूर्ण, नहीं नहीं, इनविटेशन तो अभी देना पड़ेगा ना, आते जाते क्या पता सुरेंद्र जी को भी एड्रेस ना पता हो तो अभी दे दूं, भाई हारना तो है ही।
उनको पता है, अच्छे अच्छे से पता है, वो तो हर डिबेट में कहते हैं,
अच्छा पता है तो चलिए, नहीं और भी बेहतर बात है फिर तो चलिए, बताने की जरूरत नहीं, आवश्यकता नहीं है, जिसको जरूरत आ, आजकल, हाँ आजकल घेराव वेराव में भी लगे ही रहते हैं दिन रात, <laughs> तो जाहिर है उनको भी काफी पता है।
और प्रियंका को तो और अच्छे से पता होगा, वो दिल्ली में रहती हैं। हाँ और क्या,
लेकिन विषय ये है, देखिए जहां तक varun,
हाँ
जरा नवीन जिंदल पे बता देते शिवम भाई।
जहां तक varun gandhi जी की बात है, अरे भैया तय कर लो एंकर कब बन गए आप।
हाँ हाँ बोलिए बोलिए, हाँ चलिए चलिए,
सबसे पहले तो varun gandhi जी की, नहीं नहीं, varun gandhi जी पर जो आपने कहा, मैं मानता हूं कि ये party का निर्णय है।
अरे हम कहीं एंकर नहीं, नवीन जिंदल पे बोल।
भारतीय जनता party का एक विषय बहुत साफ है कि विनेबिलिटी के आधार पर कौन कैंडिडेट कहां से जीत सकता है उसको लेकर जो है टिकट दिया जाता है। हमारा एजेंडा बिल्कुल साफ है कि आदरणीय प्रधानमंत्री जी का विजन है कि भारतीय जनता party को तीन सौ सत्तर लानी है, एनडीए को चार सौ पार करना है, और उस लिहाज से जो भी कैंडिडेट जहां पर भी सबसे ज्यादा बेहतर प्रदर्शन कर सकता है वो हमारा केंद्रीय नेतृत्व ज्यादा बेहतर जानता है।
थोड़ी ज्यादती कर रहे हैं आप, थोड़ी सी ज्यादती अपने ही नेता varun gandhi के साथ कर रहे हैं आप ये बोल के कि विनेबिलिटी फैक्टर है।
कैसे?
varun gandhi नहीं जीत सकते क्या पीलीभीत?
नहीं, बिल्कुल देखिए, आज तक, आज तक varun gandhi जी जीतते आए हैं भारतीय जनता party के टिकट पर।
बताइए। हाँ हाँ
भारतीय जनता party ने विश्वास दिखाया, तब तो ऐसा नहीं कहा गया इस तरह की कोई बात रही।
हाँ,
लेकिन आज अगर तीन बार के बाद चौथी बार में कुछ ऐसा विषय नजर आता है तो यह नहीं कहा जा सकता कि थोड़ी ज्यादती कर रहे हैं। नहीं भाई, तीन बार ही हमने ही दिया है, तीन बार भी भारतीय जनता party से ही आए हैं, माता जी भी वहीं से आई हैं।
आप ये मान लीजिए ना कि विनेबिलिटी फैक्टर नहीं है पीलीभीत में, उनको हटाया कुछ और वजहों से गया है।
ऑफ कोर्स वही फैक्टर है जी। कोई कोई किसी एक चीज बत, ए, एक चीज, एक चीज बताइए, भारतीय जनता party varun gandhi और मेनका जी के लिए वो एक खेवनहार की तरह रहे हैं जिन्होंने हमेशा उस परिवार का साथ और समर्थन दिया है। आप जानते हैं पूर्व में ऐसा सब हुआ है। ये आजकल, आजकल के congress के प्रवक्ता आकर कुछ भी कहते हैं, हिस्ट्री इनको पता सबको है, मजबूरी है, बेचारे बोल नहीं पाते। क्या किया उस परिवार के साथ इन्होंने कि डायरेक्ट बातचीत कर लेते तो ये हो जाता तो वो हो जाता। कैसी कैसी बातचीतें इतिहास में गर्त में पड़ी हुई हैं, ना ही खंगाली जाए तो बेहतर है। सो कृपया करके varun gandhi के इतने सगे संबंधी बनने की आवश्यकता नहीं है आपको। उस परिवार के साथ आपने क्या किया था ये देश जानता है। अब आगे आते हैं।
अच्छा, अब मुझे, हाँ आगे आइए, कुछ है आपके पास वरना मैं एक सवाल पूछ लेता हूं।
हाँ जी जी, नहीं अब आगे उन्होंने एक और, हाँ बताइए आप पूछिए।
हाँ, सवाल मेरा ये है, अब एक सुरेंद्र भाई एक सेकंड रुकिएगा। पंजाब में आपका गठबंधन नहीं हो पाया, हाँ। ओडिशा में आपका गठबंधन नहीं हो पाया, हाँ। आज पंजाब में अब ऐसा लग रहा है चार पार्टियां अलग अलग लड़ेंगी, चार, और इधर अरविंद केजरीवाल हिरासत में। लगता नहीं आपको दिल्ली और पंजाब में अरविंद केजरीवाल की गिरफ्तारी का फैक्टर और आपका एनडीए का अलग हो जाना, न बन पाना गठबंधन, आपके लिए बैकफायर कर सकता है?
जी अरविंद केजरीवाल का जेल में होना तो आ, हमारे लिए छोड़िए, चुनाव के लिहाज से छोड़िए, इस देश के लिहाज से बहुत बड़ा है। इस देश को एक चीज बहुत समझने की आवश्यकता है और इसके लिए तो मैं खुद भगवान राम को धन्यवाद करता हूं कि कम से कम इस देश में आदरणीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के रूप में है, वरना कौन कौन लोग हैं घोटाले में। एक्स सीएम की बेटी जेल, एक देश, एक राज्य का सीएम जेल, उसके तीन मंत्री जेल। अब समझ रहे कार्टेल किस स्तर का चल रहा है? अगर केंद्र में भारतीय जनता party की सरकार और नरेंद्र मोदी जी की सरकार नहीं होती है, लूट के खा जाते हैं इस देश को। पूर्व मुख्यमंत्री की बेटी शराब सप्लाई करने में है, करंट मुख्यमंत्री शराब लेने में है।
अगर बैकफायर अगर बैकफायर कर गया तो गिरफ्तारी का मुद्दा, चुनाव है ये, बीच चुनाव है ये।
बैकफायर कैसे? देश की जन, देश, आपको दो साल, तीन साल, पांच साल पहले, दस साल पहले की चीजें याद हैं? याद होगा आपको जब रामलीला में अन्ना जी का आंदोलन था, मुझे लगता है देश का शायद ही कोई आदमी हो जो नहीं गया हो। पत्रकार भी वॉलंटरली जाकर वो करते थे। आज इनके पास दस लोग नहीं है धरना करने के लिए। आप यकीन मानिए, आम आदमी party के ऑफिस पे कल परसों में गुजर कर जा रहा था, उतने धरना करने वाले नहीं थे जितने फोटो खींचने वाले थे कि अरविंद केजरीवाल जी को दिखाना ना, सोशल मीडिया पे अपलोड करना है। लोग नहीं रहे। दिल्ली की
अगर जेल से, अगर आपको यह लग रहा है शिवम कि जेल से या हिरासत से अरविंद केजरीवाल प्रचार नहीं कर पाएंगे और आपकी party आराम से दिल्ली भी जीत लेगी और पंजाब में भी कुछ नहीं हो पाएगा आम आदमी party का, आप कुछ हल्के में नहीं ले रहे अरविंद केजरीवाल को और आम आदमी party को, जो कि सड़क की party है, गली की party है?
आप भारी में ले, आप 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 अरविंद केजरीवाल को बहुत भारी में ले रहे हैं। उन्होंने उत्तर प्रदेश में हमारे खिलाफ प्रचार नहीं किया क्या?
नहीं, मैं दिल्ली पंजाब की बात कर रहा हूं।
उन्होंने वहां उस पर भी आ रहा हूं, उन्होंने मध्य प्रदेश में नहीं किया क्या? उन्होंने राजस्थान में ना किया हो, छत्तीसगढ़ में ना किया हो, दिल्ली में 2014 में प्रचार ना किया हो, 2019 में प्रचार ना किया हो, किया है भाई उन्होंने प्रचार। लेकिन प्रचार के बावजूद भी लोगों ने उन्हें पूछा ही नहीं, सात की सात सीटें भारतीय जनता party को दे दी। तो अगर किसी को यह गलतफहमी है कि एक भ्रष्टाचारी जो जेल में बैठा है वहां से चार फर्जी चिट्ठियां साइन लिखवा लिखवाकर झूठी चिट्ठियां जनता को दिखा दिखाकर अगर आप यह समझ रहे हैं कि जनता समझ रही है कि वो बहुत सीरियसली काम कर रहे हैं, तो गलतफहमी में मत रहिए। तिहाड़ जाने में बिल्कुल एकदम मुहाने पर बैठा हुआ आदमी जो ईडी की गिरफ्त में, उसको आज याद आया कि दिल्ली के कुछ सरकारी अस्पतालों में जो है ब्लड टेस्ट की रिपोर्ट ठीक से काम नहीं कर रही है। आज तक तो याद नहीं आया उनको, ऊपर से साइन भी फर्जी।
पंजाब में गठबंधन क्यों नहीं हुआ? पंजाब में गठबंधन क्यों नहीं हुआ?
मैं मानता हूं कि जब दो पार्टियां आपस में मिलती हैं तो कहीं ना कहीं नेगोशिएशंस का एक दौर चलता है, चीजें चलती हैं, बात चलती है, और किसी स्तर पर आकर लगता है कि भाई हम जो डिजर्व करते हैं वो शायद हमको मतलब वहां उतनी हम अचीव नहीं कर पा रहे, या फिर जो दूसरी party पैरेलली हमसे नेगोशिएशंस में है।
ओडिशा के बाद यह दूसरा राज्य है पंजाब, जहां पर आपका गठबंधन नहीं हुआ और अब ऐसा लग रहा है कि वहां पर इंडिया गठबंधन पंजाब में आप पर हावी हो जाएगा।
मैं मान
अलग अलग लड़ रही है आम आदमी party congress, लेकिन अकाली दल और BJP का साथ ना आना यह दिखाता है चार कोणीय फाइट होगी।
देखिए, मैं मानता हूं कि मैं मानता हूं कि भारतीय जनता party चुनाव लड़ने के लिए जानी जाती है, विपक्षी भी इस बात को मानते हैं।
ऐसे में फायदा किसका है?
हम पूरे जी जान से चुनाव में हैं, चुनाव के बीच में हैं, जहां तक गठबंधन का विषय था, हां जरूर प्रयास हुए, लेकिन बावजूद उसके अगर किसी स्तर पर जाकर बात नहीं बन पाई तो हम तो बिल्कुल लड़ने के लिए तैयार हैं। इनको करने की आवश्यकता है जो ऊपर इंडी इंडी करते हैं, सुबह आकर जो है केजरीवाल को भ्रष्टाचारी बताते हैं, उनकी कंप्लेन करते हैं, शाम को आकर कहते हैं कि वो ईमानदार हैं, पंजाब में गाली देते हैं, दिल्ली में साथ हो जाते हैं।
ओके प्रियंका कक्कड़, उसके बाद आ रहा हूं अनुराग आपके पास। प्रियंका कक्कड़, ओके ऑल राइट।
ये इनको जो ये खिचड़ी बना रहे हैं, इनको समझने की आवश्यकता है।